नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि भारत में बनी पहली हाइड्रोजन से चलने वाली बस, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक टॉपिक हम कह सकते हैं और बहुत बढ़िया एक अचीवमेंट हम कह सकते हैं। तो ये कैसे वर्क कर रही है, क्या हाइड्रोजन को इन्होंने कैसे यूज़ किया कि हाइड्रोजन से चलने लगी। देखिए यहाँ पर एक टेक्नोलॉजी यूज़ हुई है हाइड्रो फ्यूल सेल, तो इसको हम समझेंगे। और इससे पहले भी मैंने एक सेशन किया था जिसमें टोयोटा की एक गाड़ी थी जिसका नाम था मिराई, वो भी हाइड्रोजन फ्यूल सेल से ही चलने वाली गाड़ी थी। तो ये वर्किंग कैसे करती है, हाइड्रोजन का यूज कैसे किया जा रहा है और ये कितनी बड़ी अचीवमेंट है। इससे भारत की जो डिपेंडेंसी है, जैसे फ्यूल फ्यूल हो गए, यानी कि जो हम पेट्रोलियम पदार्थ जो बाहर से खरीदते हैं, तो हम उनको कितना कम कर पाएंगे आने वाले टाइम में, क्या हम एक लीडरशिप के तौर पे उभर पाएंगे, इन तमाम चीज़ों को हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए ये बस आप देख रहे हो ना, यहाँ पर यहाँ लिखा हुआ है जीरो एमिशन फ्यूल सेल, ये वो बस है। तो अभी क्या हुआ है, Union Minister of State of Science and Technology ने लॉन्च किया है India's first hydrogen fuel cell, यानी HFC के ऊपर चलने वाली बस। इसका क्या मतलब होता है, अभी थोड़ा सा आप धैर्य रखिए, आपको समझाते हैं। HFC, HFC यानी हाइड्रोजन फ्यूल सेल। अभी इसमें मैं आपको एक वीडियो के थ्रू भी समझाऊंगा। देखिए इसमें क्या होता है, एक hydrogen fuel cell an electrochemical device that convert hydrogen into electrical energy, यानी कि इसके अंदर एक ऐसा सेल लगा होगा, एक ऐसा डिवाइस लगा होगा जो हाइड्रोजन को कन्वर्ट कर देगा इलेक्ट्रिक में, यानी इलेक्ट्रिक से चलने वाली गाड़ी हो जाएगी। तो सर उसमें क्या फर्क रह गया जो इलेक्ट्रिकल गाड़ियां चलती हैं? तो भैया उसमें और इसमें फर्क है। आप देखिए इसमें जो आपने जो सिंपल गाड़ियां देखी हैं जो तेल के ऊपर चलती हैं, तो उसमें से क्या निकल रहा होता है, उसमें से धुआं निकल रहा था। इसमें से क्या निकलेगा, इसमें से निकलेगा पानी, H2O निकलेगा इसमें। तो यहाँ पर ये फ्यूल सेल या हाइड्रोजन फ्यूल सेल से चलेगी। इसका क्या मतलब होता है, अभी थोड़ा सा धैर्य रखिए, एक वीडियो के थ्रू आपको जब समझाऊंगा ना बहुत अच्छे से समझ में आएगा। ये ऐसे मत समझ लीजिए जो इलेक्ट्रिकल वाहन होते हैं ना उनके तरीके से नहीं है, लेकिन हाँ चलेगी इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर, चलेगी इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर, और जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल है उनके अकॉर्डिंग नहीं है, उन जैसी नहीं है, तो है क्या। देखिए आप जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल होते हैं आप उनको घर में चार्ज करते हैं, रिचार्ज करते हैं, तो उनको रिचार्ज करने में आपको टाइम लगता है भाई, किसी में छः घंटे, किसी में पाँच घंटे, किसी में तीन घंटे लगता है, वो इतना टाइम लग जाता है। लेकिन इसमें नहीं है वो, इसमें आप मिनटों के अंदर इसके अंदर क्या करेंगे, आप इसको रिचार्ज कर पाएंगे। जैसे आप तेल डलवाते हैं, डीजल या पेट्रोल डलवाते हैं, ऐसे इसके अंदर अब हाइड्रोजन डलेगी। अब जैसे हाइड्रोजन डलेगी तो ये क्या करेगा, उस बैटरी को चार्ज कर देगा। कैसे कर देगा, अभी मैं आपको इस वीडियो के थ्रू इसको समझाने की कोशिश करता हूँ। एक मिनट में इसको एरो में कन्वर्ट कर लेते हैं। हाँ तो चलिए स्टार्ट होगी। यहाँ पर देखिए, यहाँ एफ सी एस ये है फ्यूल सेल व्हीकल, टोयोटा की है, उसी की मैंने एक वीडियो ली है। अब देखिए यहाँ पर, हाँ यहाँ पर लिखा हुआ है आपके सामने hydrogen plus oxygen is equal to क्या बनाएगा, इलेक्ट्रिसिटी और वाटर बनाएगा। यानी हाइड्रोजन का होगी, हाइड्रोजन देखो इस गाड़ी के अंदर होगी, ये ये जो आपको बॉक्स दिख रहा है ना, ये है हाइड्रोजन। एक मिनट मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, ये ये जो आपको दिख रहा है ना, ये हाइड्रोजन है और ये इलेक्ट्रिकल एक बैटरी होगी यहाँ पर, ये फ्यूल सेल कन्वर्ट करने के लिए हो गया। यहाँ से ऑक्सीजन एंटर करेगी, ठीक है, ऑक्सीजन यहाँ से एंटर करेगी, यहाँ से हाइड्रोजन आएगा, ये दोनों मिलेंगे, यहाँ पर मिलेंगे, ये क्या करेंगे, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करेंगे। इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करेंगे तो यहाँ पर भी एक बैटरी लगी है, ये पीछे भी बैटरी लगी है, तो यहाँ क्या करेंगे, जो बची हुई इलेक्ट्रिसिटी है वो यहाँ पर भी सेंड कर देंगे। एक मिनट मैं आपको ऐसे समझाता हूँ, यहाँ पर एक मिनट इस वीडियो को मैं प्ले ही कर देता हूँ आप लोगों के लिए। देखिए ओके चल रही है ना, हाँ ये देखिए ये हाइड्रोजन टैंक है, ये दो दोनों ये हाइड्रोजन टैंक हो गई, ये वाला और ये वाला, दो हाइड्रोजन टैंक है। ये बैटरी रखी हुई है, फ्यूल सेल्स टैंक है, यानी जो ऑक्सीजन आएगी वो यहाँ पर आके मिलेगी सीधा इस हाइड्रोजन के साथ। ओके अब देखिए, हाँ ये बूस्ट कन्वर्टर हो गया यहाँ पर, ये इलेक्ट्रिकल मोटर होगी, पावर कंट्रोल यूनिट होगी। अब देखिए गाड़ी चली, यहाँ पर गाड़ी चली तो यहाँ से हुई ऑक्सीजन की एंट्री, देखिए यहाँ से हुई ऑक्सीजन की एंट्री, ये ऑक्सीजन की एंट्री हुई, ये गई सीधी यहाँ पर, देखिए एक मिनट, ये गई यहाँ पर, यहाँ पर तो आप देखिए ना, ये ये जा रही यहाँ पर और ये इससे सीधा कन्वर्ट हो रही है। एक मिनट, हाँ ये देखिए ये ऑक्सीजन यहाँ से आई, हाइड्रोजन यहाँ से आई, इलेक्ट्रिसिटी जो येलो कलर की जहाँ यहाँ जा रही है वो इसमें यहाँ पर जनरेट हो रही है इलेक्ट्रिसिटी और यहाँ पर इनको पावर मिल रही है। तो देखिए यहाँ पर फिर से देखिए, हाँ ये देखिए ये यहाँ पर इनको पावर मिल गई। अब ये भरी कैसे जाएगी, जैसे मैंने कहा इसमें रिचार्ज करने की कोई टेंशन नहीं होती। जैसे यहाँ पर देखिए, हाँ ये आपके सामने यहाँ पर फ्यूल जैसे डलता है ऐसे ही हाइड्रोजन इसके अंदर डल जाएगी। जैसे एक मिनट, ये देखिए ये फ्यूल सेल यहाँ पर रिफ्यूल हो जाएंगे, ये देखिए वापस भर जाएंगे मिनटों के अंदर, तीन मिनट के अंदर ये सारा भर जाएगा। लेकिन ये तो टोयोटा की गाड़ी है, उसका मैं आपको दिखा रहा हूँ। ऐसी ही टेक्नोलॉजी के ऊपर जो हमारे देश में जो बस बनाई गई है वो इसी टेक्नोलॉजी के ऊपर काम करने वाली है। तो देखिए यहाँ पर तो दो बैटरी इन्होंने लगा दी, एक बैटरी ये रही, एक बैटरी ये रही। अगर आपको ज़्यादा पावर चाहिए तो दोनों बैटरी का यूज़ करिए, आपको कम पावर चाहिए तो एक अगली बैटरी का यूज़ कर लीजिए। तो ये टोयोटा की है, ये इनका हो गया डिज़ाइन, मतलब ये इन्होंने दो दो बैटरी लगा रखी है। लेकिन जो हमारे हमने जो बस बनाई है उसके अंदर तो हमने सिर्फ और सिर्फ ये जो टेक्नोलॉजी है इसका यूज़ किया। अब वो बैटरी उन्होंने कितनी लगाई है वो अलग मैटर हो जाता है, वो कोई दो लगा सकता है, इन्होंने दो दो लगा रखी है, वो अपना अपना एक अलग ही मैटर हो जाता है। उम्मीद करता हूँ ये आप लोगों को समझ में आ गई होगी। तो चलिए आप आगे बढ़ जाते हैं। अब देखिए यहाँ पर इसके एडवांटेज क्या है, एक मिनट एक मिनट एक मिनट पीछे चलते हैं। हाँ okay, advantage of HFC powered vehicle, इनके क्या एडवांटेज है? तो आपने जो भी व्हीकल्स देखे हैं, व्हीकल्स जो तेल से जो चलते हैं, पेट्रोल से या डीजल से, उसमें से क्या निकल रहा था? उसमें से प्रदूषक यानी पॉल्यूटेंट, जिसमें मतलब कि कार्बन डाई या कार्बन मोनोऑक्साइड, ये सब चीजें निकल रही होती हैं, प्रदूषण निकलता है। अब क्या निकलेगा? अब निकलेगा वाटर वेपर या सिर्फ और सिर्फ गर्म हवा या पानी, मतलब यही निकलेगा। कैसे निकलेगा? जैसे कि अभी मैंने आप लोगों को, अरे एक मिनट, मैं ये वीडियो फिर से प्ले करता हूँ आप लोगों के लिए, आपको फिर समझ में आएगा। ये मैंने आप लोगों को पूरी दिखाई नहीं है।
एक मिनट, यहाँ पे चलते हैं, एक मिनट, हाँ एक मिनट, एक मिनट, यहाँ है क्या? एक मिनट, मैंने कहीं पर भी देखा था, यहाँ पर इन्होंने दिखाई नहीं। ये जो पीछे का जो एरिया आप देख पा रहे हो ना, यहाँ से पानी निकलेगा। ये देखो, ये रखा, ये यहाँ से आया ना, ये पानी निकलने वाली चीज हो जाती है यहाँ से, तो यहाँ से पानी निकलेगा, ये आप देख रहे हो। तो ये हो गया हमारे सामने। ओके, अब यहाँ पर जो है देखिए, इसमें सिर्फ और सिर्फ जल वाष्प या फिर पानी ही निकलेगा। और जहाँ पर जो आपने ये व्हीकल्स देखे हैं आज तक, हम नॉर्मल जो व्हीकल देखते आ रहे हैं, इनसे काफी ज्यादा एफिशिएंट है ये। ईंधन भरने में जो लगने वाला समय जो है हाइड्रोजन के अंदर, जो बैटरी से चलने वाले जो व्हीकल हैं उनकी तुलना में इसमें लाभ होगा, क्योंकि बैटरी को रिचार्ज करना पड़ता है आपको, उसके घर में कम से कम तीन से चार घंटे लग जाते हैं, लेकिन ये मिनटों में रिफिल हो जाता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है हमारे सामने। फॉसिल फ्यूल के ऊपर जो हमारी डिपेंडेंसी है वो कम हो जाएगी इससे, बहुत बढ़िया चीज़ है। और जो हमारे सामने इसके हाईलाइट्स निकल के आते हैं जो Inovation के, उसकी हम बात कर लेते हैं। देखिए, HFC bus was developed by, किसके द्वारा डेवलप की गई है? Council of scientific and industrial research CSIR और KPIT, KPIT एक इंडियन मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशन है, इनके द्वारा जो है इसको डेवलप किया गया है। ये हमारे देश में एक मिशन चलाया जा रहा है, नेशनल हाइड्रोजन एनर्जी मिशन, उसके अंतर्गत ये आती है, उसको और ज्यादा बढ़ावा देती है। और the fuel cell utilise hydrogen and air to generate electricity, यानी कि हाइड्रोजन का इसमें यूज किया जाएगा, ऑक्सीजन का इसमें यूज किया जाएगा, जिससे क्या होगी, इलेक्ट्रिसिटी जो है वो जनरेट होगी। देखिए, हाइड्रोजन जो है जो प्रकृति में सबसे ज्यादा प्रचुर मात्रा में पाए जाने वालों में से एक पदार्थ है। अब उसका अगर हम यूज करके इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर पा रहे हैं तो ये बहुत ज्यादा फ्रेंडली है एनवायरमेंट के। एनवायरमेंट के मतलब देखिए, इसमें से जीरो परसेंट प्रदूषण नहीं हुआ, जीरो परसेंट भी नहीं हुआ यहाँ पर। तो आप सोचिए, ये पूरा फ्रेंडली है एक हमारे इकोसिस्टम के अकॉर्डिंग, तो इससे बहुत ज्यादा फायदा होने वाला है। High efficiency of fuel cell vehicle ensure lower operational cost, इससे ऑपरेशन कॉस्ट भी कम हो जाएगी पर किलोमीटर, जो डीजल पावर्ड जो व्हीकल होते हैं उनके कंपैरिजन में बात करें, किराया जो है वो इसमें और ज्यादा कम हो जाएगा। तो एक रिवोल्यूशन हो जाएगा India के अंदर इन जैसे व्हीकल से। नेशनल हाइड्रोजन एनर्जी मिशन क्या है, मैंने बताया ना, ये जो बस बनाई गई है वो नेशनल हाइड्रोजन मिशन के अकॉर्डिंग बनाई गई है। तो ये बात कर लेते हैं नेशनल हाइड्रोजन मिशन क्या है। केंद्रीय बजट 2021-22 में बोला गया था कि नेशनल हाइड्रोजन मिशन की घोषणा की गई थी। तो इसका रोड मैप तैयार किया गया था कि कैसे हम हाइड्रोजन को यूज कर पाएं एनर्जी के तौर पर, क्योंकि हाइड्रोजन जो है वो सबसे एक्सीलेंट विकल्प है ईंधन का, जो पृथ्वी पर प्रचुर तत्वों में उपलब्ध मिलता है हमको।
इस पहल को हमने परिवहन के क्षेत्र में बदलाव लाने की क्षमता है और इसके जो मेन फोकस जो किया जाएगा, फोकस जो किया जाएगा इसका focus on generation of hydrogen from green power resource. देखिए आप हाइड्रोजन का यूज कर रहे हो, लेकिन हाइड्रोजन भी तो कहीं से लेकर आओगे ना, तो हाइड्रोजन आप कैसे बनाएंगे? देखिए हाइड्रोजन हम बनाएंगे ना तो वो भी ग्रीन रिसोर्स से हम बनाएंगे। अभी वो कैसे मैं अभी आपको समझाता हूँ। देखिए इसको जो है, ये जो हाइड्रोजन ऊर्जा स्कीम है या फिर हाइड्रोजन एनर्जी मिशन है, ये हमारे देश में हाइड्रोजन इकोनॉमी हो गया, उसको रिन्यूएबल कैपेसिटी को इंक्रीज करने में बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। The usage of hydrogen will not only help in achieving emission goal, जो हमने पेरिस एग्रीमेंट किया था जिसके अंदर हम पॉल्यूशन को जीरो कर देंगे, नेट जीरो न्यूट्रलिटी हम लेके आ जाएंगे, तो उसके अंदर हम जो जो हम वादे करके आए थे और एक हमारी डिपेंडेंसी है फॉसिल फ्यूल, इन सब को पूरा करने में हाइड्रोजन सेल जो है या हाइड्रोजन जो एनर्जी है वो हमारी मदद करेगी। अब इस Inovation के क्या क्या महत्व है? देखिए ये जो Inovation है, प्रधानमंत्री के जो एक विजन था हाइड्रोजन विजन, उसको कहीं ना कहीं ये पूरा करता है। हम आत्मनिर्भर कर पाएंगे, एक अफोर्डेबल एनर्जी हम ला पाएंगे, हर एक तक ये क्लीन एनर्जी हम पहुंचा पाएंगे, एक क्लाइमेट चेंज को हम जो हमारे गोल हैं उनको हम पूरा कर पाएंगे और इसके अंदर जो नए जो एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको मौका मिलेगा, वो आज सामने आएंगे, जॉब्स इसके अंदर क्रिएट होगी। Green hydrogen is an excellent energy vector of enable deep de decarbonisation. जो कंपनी जो गाड़ियां बनाती हैं जिनके द्वारा प्रदूषण बहुत ज्यादा होता है, तो उनको डीकार्बोनाइज कर पाएंगे ये hydrogen energy. A single diesel bus, ध्यान से सुनना, एक सिंगल डीजल बस जो है वो डिस्टेंस जब कवर करती है 100 टन ऑफ CO2 annually वो प्रोड्यूस करती है। तो देखिए हमारे देश में मिलियन सच बसेस हैं, तो देखिए 12 से 14% CO2 का जो एमिशन है वो कम हो पाएगा। देखिए इतना CO2 का एमिशन जो है, अगर ये बस हमारे यहाँ पर इनका स्थान ले लेती हैं, इनको रिप्लेस कर पाती हैं, तो ये जो एमिशन हो पा रहा है जिनको हम कंट्रोल नहीं कर पाते, ऑब्वियसली इनको ये जो पार्टिकुलेट्स होते हैं इनको कंट्रोल नहीं कर पाते, इनको इकट्ठा कैसे कर पाएंगे, डिफिकल्ट टू कैप्चर होते हैं ये, तो यहाँ पर इनको कैप मतलब कि इस हाइड्रोजन एनर्जी के माध्यम से हम इनको कम कर पाएंगे। Fuel cell vehicle give zero greenhouse gas emission. Moreover, the operational cost in rupees per kilometer is lower than the diesel powered vehicle. जैसे मैंने आप लोगों को बताया इसकी कॉस्ट जो वो कम होगी एज कंपेयर टू जो डीजल पावर्ड व्हीकल होते हैं उनसे। अब by the means of such innovation India can transition from being a net importer. जैसे आज हम इंपोर्टर बने हुए हैं फॉसिल फ्यूल का, हम डिपेंड करते हैं ऑब्वियसली, क्योंकि हमारी एनर्जी का लगभग 83 से 83% जो है हम बाहर से लेकर आते हैं, तो हम इसको खत्म करके हम एक एक्सपोर्टर बन सकते हैं क्लीन हाइड्रोजन एनर्जी के अंदर। और जो हमारा सपना है कि हम हमारी जो रिसोर्सेज हैं एनर्जी का वो हम शिफ्ट कर पाए रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर, तो हम इसमें लीडरशिप के तौर पे भी उभर के सामने आ सकते हैं।
अब ग्रीन हाइड्रोजन क्या होता है? देखिए ग्रीन हाइड्रोजन मतलब हम हाइड्रोजन जो ले रहे हैं वो कहीं ना कहीं से तो हम उनको बनाएंगे, तो बनाएं कैसे? देखिए हाइड्रोजन बनेगा कैसे? ऑब्वियसली पानी को तोड़ लो, पानी का फॉर्मूला क्या होता है? H two O. H two O के अंदर एच जो होता है वो हाइड्रोजन होता है। अब इसको एच को अलग कर लो, एच को अलग कैसे करेंगे? ऑब्वियसली इलेक्ट्रिसिटी चाहिए होगी इसको एच को अलग करने के लिए। अगर इलेक्ट्रिसिटी हम प्रोड्यूस करें कोयला जलाकर तो फिर फायदा ही क्या है? तो इलेक्ट्रिसिटी जो प्रोड्यूस करें तो भैया जो हमारे सामने पवन यानी विंड और जो सोलर ऊर्जा है उनका यूज करो, इनको विखंडित करने में, इसको तोड़ने में, इसमें एनर्जी लेकर आओ, तो ये बहुत बढ़िया चीज है। देखिए H2O हम बनाएंगे रिन्यूएबल एनर्जी से, इस H2O का हम यूज करेंगे हमारे व्हीकल्स के अंदर, हमारे ट्रांसपोर्टेशन के अंदर। देखिए बहुत ज्यादा क्षमता है इसके अंदर। आप सोचेंगे क्या ये जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल होते हैं क्या इतनी पावर है? बहुत पावर है इसके अंदर। अभी आपको बताऊंगा कि दूर दूर तक हम इनका यूज कर पाएंगे। और ईंधन के क्षेत्र में जो हमारा एक गेम चेंजर माना जाएगा हाइड्रोजन। तेल में जो हम 85% जो हम बाहर से मंगा रहे हैं, हमारी जो 53% हम जो गैस है वो हम बाहर से रिक्वायरमेंट कर रहे हैं, हमारी बाहर से रिक्वायरमेंट पूरी होती है, तो इन सब चीजों को ये पूरा कर पाएगा। फरवरी 2020 में ऊर्जा मंत्रालय ने ऊर्जा के जो रिन्यूएबल स्रोत का उपयोग करके ग्रीन हाउस, ग्रीन हाइड्रोजन और ग्रीन अमोनिया उत्पादन के लिए एक, एक पॉलिसी का निर्माण किया था। उसका निर्माण, उसका नाम है ग्रीन हाइड्रोजन और ग्रीन अमोनिया नीति। इसको ध्यान रखना आपको। अब इसके क्या महत्व है, सिग्निफिकेंस क्या है? देखिए भारत के लिए अपने जो राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान लक्ष्यों को पूरा करने के लिए जो एक रीजनल हो गए, एक नेशनल, उन पे एक जो ऊर्जा सुरक्षा है, उनकी जो पहुंच है, उनकी जो उपलब्धता है, उनको सुनिश्चित कराने में जो एक जो हाइड्रोजन है वो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण योगदान देगा। ग्रीन हाइड्रोजन ऊर्जा भंडारण के विकल्प के रूप में भी कार्य कर सकता है। मतलब कि देखिए आप इलेक्ट्रिसिटी को स्टोर नहीं कर सकते, इलेक्ट्रिसिटी जो बनी उसका यूज करो, इलेक्ट्रिसिटी स्टोर नहीं हो सकती। सबसे बड़ा मेजर डिसएडवांटेज है इलेक्ट्रिसिटी का। जैसे आप तेल को तो स्टोर कर सकते हो आने वाले टाइम में, उसको वैसे यूज कर लो, लेकिन इलेक्ट्रिसिटी को हम यूज नहीं कर सकते। आपने कभी देखा होगा आपके व्हीकल को आपने खड़ा कर दिया, बहुत टाइम से आपने यूज नहीं किया, तो उसकी बैटरी डेड हो जाती है। तो ये जो होता है वो क्यों होता है? क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी जो है वो स्टोर नहीं हो सकती। तो यहाँ पर हाइड्रोजन को आप स्टोर कर सकते हो, हाइड्रोजन को आप रिफिल कराएंगे तो वो बैटरी जो है फिर से चार्ज हो जाएगी। तो ये हो जाता है हमारे सामने। और गतिशीलता के संदर्भ में अगर हम बात करें शहरों और राज्यों के भीतर शहरी माल ढुलाई यात्राओं के लिए, लंबी दूरी की यात्राओं के लिए रेलवे, बड़े जहाज, बस, ट्रकों, इन सब में ग्रीन हाइड्रोजन का उपयोग किया जा सकता है। और बुनियादी ढांचे के समर्थन में हाइड्रोजन के प्रमुख नवीनीकरण क्षमता है हमारे सामने। अब इसके अलावा भारत सरकार ने जो स्वच्छ ईंधन संक्रमण को बढ़ावा देने के लिए क्या क्या चीजें ला रखी हैं, देखिए एक तो हमारे सामने आता है हाइड्रोजन ईंधन सेल इलेक्ट्रिक व्हीकल HFCEV हेतु एनटीपीसी की एक परियोजना है, एक फेम स्कीम चली हुई है। फेम स्कीम के अंदर हमारे सामने faster adoption of and manufacturing of electric vehicle FAME 2, ये जो स्कीम है ये चली हुई है। इसके अंदर इलेक्ट्रिक व्हीकल को बढ़ावा दिया जा रहा है। एक हमारे सामने ग्रीन हाइड्रोजन जो फ्यूल सेल इलेक्ट्रिक व्हीकल है Toyota Mirai, ये मैंने आपके सामने इस सेशन को लिया भी था, इसी चैनल को आप, इसी चैनल पे आपको मिल भी जाएगी। आप Toyota Mirai करके अगर सर्च करेंगे by self study by Ajay Kalera तो आपको मिलेगा ये वाली वीडियो। इसमें मैंने आपको यही सेम टेक्नोलॉजी बता रखी है और इसकी कुछ बहुत एक गिनीज वर्ल्ड, गिनीज बुक में इसका नाम रिकॉर्ड है, नाम दर्ज है, क्योंकि इसने वर्ल्ड रिकॉर्ड बना रखा है सबसे ज़्यादा लंबी दूरी तय करने में, एक बार अपना टैंक फ्यूल कराने में। लगभग 700 किलोमीटर चल गई थी ये, लगभग, जहां तक मुझे याद है। अब इसके अलावा EV30@30 अभियान है, 2025 तक भारत में इथेनॉल सम्मिश्रण यानी मिक्स किया जाएगा, ब्लेंडिंग किया जाएगा, ये एक इसका रोड मैप तैयार किया गया है। जैव ईंधन पर राष्ट्रीय नीति 2018 इस संशोधन, ये सब चीज़ें जो है वो गवर्नमेंट के द्वारा चलाई जा रही हैं ताकि हमारी जो डिपेंडेंसी है फ्यूल सेल के जो फॉसिल फ्यूल है उनके ऊपर कम हो सके, हम बाहर से तेल कम मंगा सकें, कुछ ना कुछ करके हमारे पास जो हम इंडिपेंडेंट बन पाएँ, हम खुद सेल्फ रिलायंट बन पाएँ हमारी एनर्जी सेक्टर के अंदर, ये सब चीज़ें जो है भारत के द्वारा चलाई जा रही हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आज का जो कॉन्सेप्ट है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो समझ में आया तो बेशक वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर कर सकते हैं वीडियो को एज वेल एज चैनल को भी। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.